आपके भलेक ले मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मेरा गया आपी का फायदा एस वीडियो से थी है, जितनी भी इन्फॉर्मिशन में बता रहा हूँ, थोड़ा सब निकाल के देख लो, थोड़ा बड़ा है, बट इन्फॉर्मिटिव है जय हिंद, जब हम यूनिफॉर्म पहनते हैं, तो हमारा डिसिप्लीन हमारे आउटफिट से शो होता है, हमारी परस्नलिटी, हमारा करेक्टर जो हमने सीखा होता है, वो हमारा सब आउटफिट बताता है, खासका जब हम पबलिक में जाते हैं, तो लोग हमें देखते हैं, खास तो जब मैंने बहुत सारे cadres को देखा है कि जब वो uniform पहन के बाहर निकलते हैं तो उन्होंने कैसे भी uniform की accessories, uniform items यानि जो batches, hackle, barret उन्होंने कैसे भी पहना होता है ठीक है उनको सही process नहीं पता होता है क्योंकि बहुत ही कम seniors ऐसे होते हैं जो अपने juniors को सही बात बताते हैं क कि ऐसे यह accessories पहनी जाती है, इसकी यह value होती है, खास का जब हम किसी selection के लिए जाते हैं जैसे RDC का हो गया, YP का हो गया, या फिर हमारा A certificate का exam होता है, B certificate या C certificate का exam होता है, तो उसमें हमारा discipline बहुत matter करता है, कुछ ही ऐसे बहुत कम seniors होते हैं जिनको पता होता है और वो अप बताने वाला हूँ, school में हो या college में, सभी credits लिए बहुत informative वीडियो होने वाला है, क्योंकि मैं सभी wings size, uniform accessories बताने वाला हूँ, detail में बताऊंगा, और कुछ points मैंने note down किये है, तो मैं आपको बताता हूँ, तो चलिए start करते है, सबसे पहले point से जो कि है Barret, Barret दो टाइप के पेपर बैरेट और एक कपड़े वाली बैरेट, मैं आपको बताता हूँ कि पेपर वाली बैरेट बिल्कुल मत लेना, कपड़े वाली लेना, इसका फोटो भी आप देख सकते हो, और लिंक आपको सभी items की description में मिल जाएगी, ठीक है, अभी कपड़े वाली बैरेट को set कैस देख सकते हैं, जिसे के हम इसे अच्छे से set कर सकता है, पेपर वाली बैरेट में यह काम नहीं होता, ठीक है, तो पेपर वाली बैरेट नहीं लेने चाहिए, बैरेट के बाद आगया पग, जो sick Legend होजाते हैं, उनके लिए पग होती है नहीं ठीक है और batch, hackle ठीक है जो JD होते हैं JD जो school में होते हैं उन्हें JD-JW कहते है JD boys को कहते है JW girls को जो college में आ जाते हैं senior सोजाते हैं से senior cadets कहते हैं तो senior cadets को hackle allow होते है hackle का मैं एक trick बताता हूँ कि इसको ऐसे set करके रखो इसको हमेशा एक paper tight container में रखो सागी जब आप इसे निकालो तो यह एक्दम set रहे इसको अगर आप barret में ही लगा के रखोगे तो इसका जो पंखुडिया है वो खराब होंगी तूटके ही रेंगी फिर इसको बाद में वैसे का वैसे है इसको set करके इसमें रख दो इससे क्या होगा आपका hackle set रहेगा और लंबे time तक चलेगा और इसकी जो पंखुडिया है वो नहीं तूटेगी और इसको set करने के आपने बहुत सारे RDC वाले बंदों को देखा होगा कि वो कैंची लगा के set करते है तो वो गलत बात है कैंची नहीं लगती इसका आपमान माना जाता है ठीक है बैरेट में इस तरी नहीं लगती वो भी इसका आपमान माना जाता है तो वीडियो आप का पीरड होता है college में NCC का तो उठने टाइम के आपको कम से बाल छोटे रखने चाहिए स्कूल में आपका two years का टाइम पीरड होता है ठीक है girls को hair tie रखने चाहिए hair tie करने के लिए उनका एक hair net आता है उसका आपको photo दिख रहोगा link सभी items के आपको description में मिल जाएगी अगर आपको कोई वीडियो में बता रहा हूँ कि मैंने वीडियो इस पे बनाया हुआ है और वीडियो का लिंक आपको description में नहीं मिल रहा तो आप playlist में जा सकते हो बस थोड़ा सा वो नीचे NCC original से उस पे क्लिक करना पर मेरा channel खुल जाएगा side में जाना playlist में जाना नीचे outfit of a calendar के tab होगा उस पे क्लिक करना उस पे आपको videos में जाएगे आपके लिए बहुत जादा helpful साबित होंगे आजए बात करते हैं हम मेकाप मेकाप मैंने बहुत थेखा है तास-क कर नग को घरफ जो मेकप कर जाते हैं ट्रेश ट्रेमिंगे तन मारा पसीना ही हमासा मेकाप मेकाप करने कुई ज़राद नहीं को पाउडर लगा यह जा रहे ह निक कर ठीक है और दीनर कैड़ेट्स होते हैं उनके लिए पहेंट खाकी युनिफर्म होते हैं आर्मी कैड़ेट्स की जो नेवी बाले होते हैं उनकी वाइट होती है उनकी हाफ स्लीप्स होती है कहीं कहीं पर होते हैं जो फुल स्लीप्स भी पहनते हैं ठीक है आर्मी कैड़ आप खुद ही देखना अगर आपकी बीर्ड होगी और आप एंसेटी केड़िट बन चुगे हो तो आपना पहन के देखना बीर्ड में कैसे बीर्ड लगते आप ठीक है तो इसलिए बीर्ड नहीं रखना और नाकुन भी ठोटे रखने हाथ के ठीक है ताकि ट्रेणिंग के टा वो बाड़ा लेंड लगा लिए इसका इसनु ने चूट थायना इससे में बोल रहा हुआ इसको लेना को मैंने बताया आपको पहले भी कि दो रखना एक ट्रेणिंग mustardom एक इंटरव्यू के लिए जो ट्रेनिंग लिए आप यूनिफॉर्म रखोगे उसमें आम स्टाइटल यहां पर पैंसी सिखा लगता है उसको सिल्वा लेना अच्छे से यूंकि जब ट्रेनिंग करते हैं मार्च करते हैं तो यहां से एक दूसरे का लगते चुड़ जाता है इसलिए ट्रेनिंग वाले पर यहां पर सिल्वा लेना और जो इंटरव्यू अगरा के लिए रखोगे उसमें सिल्वाना मत उसमें अलग से आम स्टाइटर लखना पिन वाला वो लगा के काम चला लेना ठीक है और जब यूनिफॉर्म की बात आती है तो यूनिफॉर्म में यहां पे आपकी झरसी भी लगती है ऐंवी केदिटो वाली होती है नभी केडिट्स की सुकाते है और फछे अघ पर ट्रेक्सूट भी आता है इसका फोटो आपको weet लिंक सब भी items की description में मिल जाएगी, कुछ items की link मुझे नहीं मिली, इसलिए मैंने description में नहीं डाला, वो आप net पर search कर लो, मैं आपको prefer करता हूँ कि आप अपने घर के आसपास कोई shop होगा ना, वहाँ पर जाके shopping करो, मलब items की, NCC items की, ठीक है, क्योंकि जो net पर है, वो आपको time लगेगा पहुचने में, मगर अगर आपके आसपास तहीं पर ऐसी facility नहीं है, कोई दुकान नहीं है, जहांसे आप खरीच सकते हैं, आपको items नहीं मिल रहे तो आप online ज़रूर prefer करें, link आपको description में मिल जाएगी, और चाह तक हो सके, आपको अपने घर पे रह करीब, आसप number होता है, ठीक है, regimental number होता है, किसी में side में logo भी लगता है, तो ऐसे अलग-अलग name plates होते है, combat uniform में name plate लगता है, हमारा yellow boundary वाला, ठीक है, तो वो आपको combat uniform के बाद मिलेगा, कुछ बहुत सारे बैचों की, यह question होता है, combat uniform हो में कहा से मिलता है, तो आपको unit से issue होता है, तो क video में, कि आप direct बना-बनाया मत खरीदिये, पहले कपड़ा खरीदिये, और फिर सिलवाईए, तो आपको सस्ता भी बढ़ेगा, और आपको fit भी बैठेगा, fit बैठने से याद आया है, कि जो pant, उसमें बार-बार बता रहा हूँ, कि pant में आज करका जो fashion चल रहा है, कि नीचे पैंट में narrow कर देते हैं, पैर से चिपका देते हैं, पैर नीचे से खुला रहना चाहिए, पैंट, ठीक है, ताकि जब आप match करोगे, आपके कदम उठेंगे, तो आपके पैंट नहीं फटेगा, और आपके कदम भी अच्छे से उठेंगे, आगे, badges, badges आपके जितने भी national camp क बस इतनी बात याद रखीजिए, ठीक है, और नेम प्लेट के उपर सिफ पैरा कब बैच आता है, जो पैरा कोर्स कते हैं, उसका बैच आता है सिफ, बागी national games के नीचे ही आते ही नेम प्लेट के, और rank, rank दो टैप्स की आती है, एक velvet का आती है, और एक दूसरी normal red color की आती है तो velvet वाली लोग की तो ज्यादा ठीक रहेगा, वो चमकती भी है, ठीक है, uniform, यहाँ पे तो चार गयब होता है, चार उंगलियों का गयब होता है, ठीक है, buttons तीन दिखने चाहिए, यह सब यह बहुत के दिखने है, देखो, अगर आप fret हो, ठीक है, और आपका तीन बटन से ज्यादा बटन दिखना है, तो उसमें कुछ नीट कर सकते है, मगर यह है कि आपको अच्छे से पहनना चाहिए, एकदम फीट, ऐसे नहीं कि वर्दी बाहर निकल रही है, ठीक है, वैसे नहीं, एकदम अच्छे से, nicely, आपको smartly दिखना है, वर्दी पहनने का main मकसद यह है, कि आप smart दिखने चाहिए, ठीक है, बाकि अगर जैसे fit है, उनको तो तो तीन बटनी दिखने चाहिए, बैल्ट से उपर, ठीक है, और हर बटन के बीच में five fingers का gap होना चाहिए, यह हो गया, और वर्दी पहनने तो बहुत बत्ते होता है, वो उपर का एक बटन खुला रख द ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं हम, वैब बैल्ट, वैब बैल्ट आपको एक फोटो दिख रहा होगा, ठीक है, यह वाले बहुत बहुत बंदे पैंदे, इसके जो पीछे के धुकडिया है ना, यह पिठ्ठु आरा बैले, यानि जब आपको पिठ्ठु लगना होता है ना यह बैल्ट कामता है, और जब आप नormar टरेग्ण के लिए, आप जब जिए जब होते हो या इसका पहनने का क्या तरीका होता है, गलत तरीक है, इसको फिट करने का है? इसको अंदर से ऐसे डालके ऐसे, सेट करना है ठीक है तो यह जो बेल्ट है ना यह लागू है जो यह कड़ी वाला है इसको सिर्फ पिट्थू में ही अलावड है और यह सिंथेटिक बेल्ट है तो इसने अगर आपने कोई नेशनल कैम्प किया यह आप SD बन गए हो 2nd या 3rd year में आयो तो आपको यह बेल्ट अल अलग से आएगा तो वह आपको खरीना है यह हो गया अभी next supporter supporter बहुत important होता है आपके जो shirt है उसको training के टाइम पे बाहर निकलने से बचाने के लिए ठीक है खासकर interview के टाइम पे supporter बहुत जरूरी होता है क्यों दुद में ट्रिल वगएर होता है तो आपके जो outfit होता है पहल order use होता है इसकी link भी आपको नीचे मिल जाएगी फिर handkerchief रुमाल इसका यह white color का होता है और इसको left pocket में रखा जाता है ठीक है इसको हमेशा अपने साथ रखना है बले आप training ले जारो है interview के ले जारों left pocket में आपका white रुमाल होना ही होना चाहिए ठीक है फिर socks socks two types के चलते black चलते हैं जादा तक DMS के बूट के साथ ठीक है DMS पर मैं video बना चुका हूं डिटेल वाला कौन दा लेना चाहिए ठीक है कैसे उसकी laces वागरा हो सब बना चुका हूं है फिर socks socks olive green आते यह वाले ठीक है और एक black वाले भी आते black वाले जादा चलते मगर olive green आज़कर चलने ल होता है और batches जैसे यह ABC ठीक है इनका रहता है ना आर्मी वालों का red रहता है नेवी वालों का dark blue रहता है और air force वालों का light blue रहता है ठीक रैंक के होता है कि जैसी second year में आते हो rank लगा के गुबने लगते भाई क्या है किसी से पूचा तो वो बताता है कि हमारे ano नहीं दिया तो आपको black rank लगेगी ठीक है और अगर आप है RDC YP के है तो आप gold लगा सकते हो ठीक है national camp की है तो आप gold लगा सकते हो तो उसके भी अलगलग criteria होते हैं मैं यह जितनी भी information बता रहा हूँ ना यह सारी important information है अगर आपको अच्छे से smart way में दिखना है आपको extra marks देखो कहीं आप जाओगे ना किसी भी exam के लिए हसकर RDC YP के लिए जाता बंदे क्यों नहीं select हो बाते क्योंकि एक तो वेकंसी कम रहती है उपर से जिसका outfit अच्छा होता है जिसका communication skill अच्छा होता है जो all-rounder कहते ने तरीके से वो होता है उसको बेजा जाता है आपके भले क्ले मैं य आपको बहुत जाता होगी और मैं उमीद करता हूं कि इन चीजों को जो मैंने बताया आपको points बताया उसको आप ध्यान में रखके apply करोगे और अगर कुछ भी doubt है तो मुझे comment box में नीचे पूछ सकते हो मैं आपको जवाब देता हूं जितना detail में हो सकते उतना detail में आपको रहती है उसका link भी मैंने नीचे description में दिया ABC certificate तीनों के लिए काम आएगी ठीक हो बहुत best book है उसको जरूर आप purchase करना और उसको अच्छा था पढ़ना ठीक है वो book में इसी सब उचाता है इस video को share जरूर करना भले थोड़ा बड़ा है बट informative है और कोशिश करना कि अगर य यह information मैंने बताई है वो अपने बाकी gadgets दोस्तों को अपने भाईयों को बहनों को बताते ना उनको ताकि अपना outfit वो सई कर सके ठीक है सब के लिए best रहे गए और एक छोड़ा था और काम कर देना कि जो नीचे लाल बटन है subscribe का वो डबा देना और उसके side का bell icon भी डबा देन ताकि अगला informative वीडियो जैसे है सबसे पहले पहुँचे आप तक बिना किसी देरी के अपने इतना किमती वक्त देकर इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद मिलते हैं अगले वीडियो में